जय श्री कृष्ण, जय सीताराम। आज आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से पाठा बूटी के संबंधित जानकारी देंगे। यह पाठा बूटी को संस्कृत में पाठा बूटी भी कहा जाता है और अलग इसके नाम है, छत्तीसगढ़ में पाट जड़ी के नाम से भी जानते हैं। और यह बरसात के दिनों में यह पौधा उगता है और बेल की तरह पेड़ के सहारा से चढ़ जाता है। और इसके जो फूल होते हैं छोटे छोटे कुपीदार में होते हैं और इसमें फल आते हैं तो पहले होगा तो हरा होगा, पकने के बाद लाल होता है। और उसके फल जो होते हैं बीज अंदर का, वह सुदर्शन चक्र के जैसा गोल होता है एकदम, और उसमें वैसी कटिंगदार आता है। इसके पत्ते गोल गोल होते हैं, आप देख सकते हैं अंडाकार होता है और चबाने से कड़वा लगता है। आइए इसके औषधि प्रयोग जानते हैं। अगर कहीं किसी भी समय हड्डी टूट गया हो तो हड्डी टूटने पर हम क्या कर सकते हैं, क्या करते हैं, इसके पत्ते को तोड़ करके पीस लीजिए और पीस करके जहाँ पर हड्डी टूटा है उस हड्डी को सीधा करके उस जगह पर लेपन करके थोड़ा कुछ लकड़ी के सहायता से बांध दीजिए। एक हफ्ते के अंदर में हड्डी टूटा हुआ हड्डी पूर्ण रूप से जुड़ जाता है। और प्रसव पीड़ा हो रहा हो तो उस समय आप क्या कीजिएगा, इसकी जो जड़ है इस जड़ को पीस करके कल्क करके प्रसव की वेदना के समय योनि प्रदेश पर लगाने से प्रसव सुखपूर्वक होता है। उसके बाद उसको प्रसव होने के बाद उसको मिटा देना चाहिए। इसका एक प्रयोग है, जैसे कि शरीर में किसी भी प्रकार से आपका बुखार हो गए तो पाठा, खस और सुगंध वाला इनको दस दस मिलीग्राम मिला करके काढ़ा बना करके पिलाने से आमदोष से जो पाचन नहीं हो रहा है और बुखार होता है उस बुखार को अच्छी तरह से यह ठीक कर देता है। अगर शरीर में घाव हो गया हो आपके और वो कफज घाव हो तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, पाठा के पत्ते को पीस करके प्रयोग कर सकते हैं। और छत्तीसगढ़ी में एक बीमारी होता है जो चर्म रोग है जिसको बेमची कहा जाता है, तो इसके पत्ते और बेशरम के पत्ते, पाठा के पत्ते और बेशरम के पत्ते को तोड़ करके आप उसका पीस करके हर दिन लेपन करते तो एक हफ्ता के अंदर में बेमची जो रोग है वो जड़ से मिट जाता है, वहाँ पर दाग धब्बे भी नहीं रहते। बहुत सूत की बीमारी है ये, एक प्रकार का चर्म रोग है। दूसरा बात, अगर पीनस पीनस हो रहा है तो पाठादि तेल मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा, उसको नाक में लगाना चाहिए, नाक में दो दो बूंद डालना चाहिए। इससे पीनस जो है प्रतिशय, जीर्ण प्रतिशय, जो नजला जुकाम बहुत दिन से है वह अच्छी तरह से ठीक होता है। पाठादि तेल के नाम से मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएगा। इसका प्रमेह रोग हो गए तो गुड़ुची चित्रक जड़ और कुटा।